नमस्कार मैं हूँ आपके साज शिप्रसेनियूर आप देख रहे हैं दिली 99 अंतरिक्ष की दुनिया में भारत लगतार इध्यास रस्ता जा रहा है भारत ने इंटलिजेंस उपग्रे एमिसेट का सफल प्रक्षेपन कर लिया है भारतिय अंतरिक्स अनुसंधान संगठन इसरो ने सौमवार को श्री हरी कोटर से 9 बचकर 27 मिनट पर भारतिय रॉकिट पॉलर सेटलाइट लॉंच वहिकल यानी PSLV के जरिये एमिसेट को और्बिट में भेजा है एमिसेट का प्रिशेपन रक्षा अनुसंधान विकास संगठन DRDO के लिए किया गया है ये दुश्मन पर नजर रखने के लिहाज से काफे महत्पून माना जवारा है आपको बता दें एमिसेट को इसरो और DRDO ने मिलकर बनाया है इसका खास मकसद पाकिस्तान की सीमा पर इलेक्ट्रोनिक या किसी तरह की मानविय गतिविती पर नजर रखना है तो वहीं ये उपग्रह बॉर्डर पर रडार और सेंसर पर निगार रखेगा ना सिर्फ मानविय पल की संच्वार से जुड़ी किसी भी तरह की गतिविधी पर नजर रखने के लिए भार्टेस लक्षा अजेंसियों ने इस उपग्रह का इस्तिमाल कर सकेंगी आपको बता दें हाली में भारत ने अंत्रिक्ष की दुनिया में एक नया इत्यास रचा था जब स्पेस में एक मुविंग सेटलाइट को मानने का सफल परिक्षन किया गया ऐसा करने वाला भारत अमेरिका, रूस और चीन के बाद दुनिया का चौथा देश बना था एमिसेट के साथ PSLV रॉकेट 28 दूसरे उपक्रों को भी अंत्रिक्ष में ले गया है इसरों के मुताबिक रॉकेट पहले 436 किलोग्राम के एमिसेट को एक खास कक्ष में इस्ताफित करेगा फिर 28 उपक्रे को लेकर PSLV उन्हें दूसरे ओर्बिट में परवेश कर लिया है और इसी के साथ भारत ने एक बार फिर से अंत्रिक्ष की दुनिया में इत्यास रचा है और अधि खबरों को जानी के लिए सब्सक्राइब करें दिली 99